Hello friend, this is Alpana Singh and welcome to learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड्स, देखिए आज हम आप सभी लोगों के लिए home science M A fourth semester का जो पार्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट यानी कि मानव विकास, इसके पेपर वन को लेकर के आए हैं, जिसका नाम है पर्सन विथ डिसेबिलिटी, जिसे हिंदी में बोला जाता है व्यक्ति में विकलांगता। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हमारे जो व्यक्ति में विकलांगता यानी कि जो फर्स्ट पेपर है, आज हमारी इसकी लास्ट क्लास होगी। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आप लोगों का देखिए एग्जाम जो है वो कल ही है, ठीक है। तो आज हमारा ये लास्ट क्लास रहेगा और इसमें देखिए हमने दो क्वेश्चंस लिए हैं जो आप लोगों के ईयर वाले क्वेश्चन है, थोड़ा सा डाउट वाला क्वेश्चन था उसको लिए हैं। बाकी हम आप लोगों के लिए अलग से एक टॉपिक उठाया है जो अधिगम कठिनाई एवं अधिगम ग्रसित बालक होते हैं, ठीक है, उस टॉपिक को हमने लिया है जो कि अभी तक यूट्यूब पर नहीं हुआ है ये टॉपिक। और इस टॉपिक से क्वेश्चन आप लोगों के लगभग लगभग दो से तीन क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। यदि आप लोगों के एक टॉपिक से दो से तीन या चार पाँच क्वेश्चंस बन सकते हैं इस टॉपिक से, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो ये टॉपिक हम लोगों को कवर करना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ और देखिए, अभी बहुत चीज़ें ऐसी है जो आप लोगों को नहीं पता है, लेकिन हमने उसको पीडीएफ में प्रोवाइड कराया है, जैसे कि जो भी आप लोगों की स्कॉलरशिप योजनाएँ हैं, ठीक है, उसके बारे में, और भी जितने आप लोगों के असमर्थ यानी कि विकलांग बालकों के लिए कौन कौन सी योजनाएँ चली जा रही है, उसके बारे में हमने पीडीएफ में सारे प्रोवाइड कर दिया है। जो लोग पीडीएफ देखिए लेना चाहते हैं वो लोग व्हाट्सएप नंबर से जुड़ जाएँ, ठीक है, और व्हाट्सएप से यानी कि और उसी व्हाट्सएप के माध्यम से उन लोगों को जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर है आप लोगों का यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर है आपका तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस, ठीक है। ये आप लोगों ये आप लोगों का देखिए व्हाट्सएप नंबर है और इस पे आप लोग जुड़ जाइए। देखिए मिनिमम जो प्राइजेस है आप लोगों के, ठीक है, व्हाट्सएप नंबर के, सॉरी पीडीएफ के लिए, ठीक है, वो आप लोगों का केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। कितना है? नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। इस नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ को आप लोगों को पेमेंट करना है। इसके बाद आप लोगों को तीनों पेपर की जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी, ठीक है। और वहाँ से आप लोग क्या है अपनी तैयारी जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का देखिए व्हाट्सएप नंबर है जिस पर जुड़ करके आप लोग पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हैं। देखिए काफ़ी लोग लिए हुए हैं, ठीक है, जो लोग लिए हैं उनसे मैं उम्मीद करूंगी, अपेक्षा करूंगी कि अच्छे नंबर लाएंगे। बाकी जो लर्नर्स हमारे यूट्यूब से केवल क्लास कर रहे हैं, ठीक है, उनसे भी मैं उम्मीद करूँगी कि अच्छे नंबर लाएँ। देखिए व्हाट्स सॉरी यूट्यूब पर भी आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करा दिए गए हैं, ठीक है, जो कि आप लोगों के पूर्णतया सिलेबस पर आधारित है, ठीक है। तो देखिए कल आप लोगों का एग्जाम है, इसके बारे में हम लोग यानी कि लास्ट में बात करेंगे। क्लास जब हमारा ख़त्म होगा उसके उसी के यानी कि जब क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाएगा आज के क्लास का, तब हम आप लोगों से बात करेंगे कि कैसे आप लोगों को पेपर में जाना है, कैसे पेपर देना है, ठीक है, यानी कि कैसे आप लोगों को क्वेश्चन जो है वो अटेंड करना है, ठीक है। तो इसके बारे में हम आप लोगों से लास्ट में बात करेंगे। और जो लोग देखिए अभी भी उन वो लोगों की यानी कि जिसकी तैयारी नहीं हुई है, ठीक है, तो आप लोगों को क्या है कि देखिए इतने सारे यूट्यूब पर चैनल सॉरी आप लोगों के पड़े हुए हैं वीडियो, ठीक है, तो सारे वीडियो आप लोग देख नहीं सकते हैं, तो हम चाहेंगे और आप लोगों से कहना भी चाहेंगे कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा यदि अभी भी आप लोग पीडीएफ ले लेते हैं तो सारे पीडीएफ को आप लोग दो से तीन बार रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप लोग पीडीएफ नहीं ले रहे हैं तो जितने भी क्लास चलाए गए हैं पूरे अभी नाइट तक आप लोगों के पास टाइम है, पूरे जो क्लास है उसको आप लोग कंप्लीटली रिवाइज कर लीजिए। और देखिए सुशीला जी का कमेंट आया हुआ था और टेलीग्राम ग्रुप चैनल में भी उन्होंने मैसेज किया था कि मैम जो ईयर वाले क्वेश्चन है उसमें मंथ दे देता है, ठीक है। तो देखिए आप लोगों के जितने भी जो पीडीएफ में क्वेश्चन जिस प्रकार से यानी कि दिए गए हैं, ठीक है, यानी कि जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों को दिए गए हैं वो सारे क्वेश्चन देखिए ऑथेंटिक हैं और जो भी क्वेश्चंस दिए गए हैं वो क्वेश्चंस को आप लोग एक बार कॉपी पे नोट करिए और कॉपी पे नोट करने के बाद उसको चार से पाँच बार आप लोग रिवाइज करिए। कल मॉर्निंग यानी मैं कल आप लोगों का एग्जाम है, ठीक है, एग्ज़ाम देने से पहले आप लोग कल आप लोग चार बजे उठिए, ठीक है। सबसे पहले जितने भी आप लोगों के ईयर वाले क्वेश्चन है उसको आप लोग रिवीजन करिए, ठीक है। पक्का बता रहे हैं कि आप लोगों के जो क्वेश्चन है ईयर वाले वो कंप्लीटली तैयार हो जाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, कॉपी पर लिखना है, ठीक है। और देखिए कुछ टॉपिक है जो कि मैंने आप लोगों के लिए ले नहीं पाया है, ठीक है, यहाँ पर, तो वो मैं आप लोगों को बस केवल वॉइस के माध्यम से बता दूँगी, वो यानी कि उसके जो ईयर वगैरह हैं तो वो आप लोग उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, कॉपी पे नोट करते जाइएगा। आप लोग कॉपी पेन ले करके बैठिए आज, ठीक है। लास्ट की क्लास में आप यानी कि क्वेश्चन जब खत्म होगा हमारा तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड देखिए इसने ये नंबर है आप लोगों का व्हाट्सअप नंबर है जो कि आप लोगों को पीडीएफ इस पर दिया जाता है, ठीक है। और आप लोगों को रुपीज़ केवल आप लोगों को नाइन्टी नाइन रुपीज़ पेमेंट करना है और यहाँ पर सारे पीडीएफ आप लोगों को जो तीनों पेपर के हैं वो मिल जाएँगे। जो फोर्थ पेपर का पीडीएफ है उसका फ्री में आप लोगों को लास्ट में दे दिया जाएगा, ठीक है। जो भी यूट्यूब पर क्लास चलेगी केवल वही क्वेश्चंस उसमें रहेंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए वो क्वेश्चन जो है वो बाद में ऐड हुआ है तो थोड़ा सा रिसर्च करने में और ऑथेंटिक हम आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चंस देते हैं तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है उसमें, ठीक है। तो चलिए आज की हमारे लास्ट क्लास है ये और इसमें आप लोगों को most important MCQ type questions हम बताएंगे, ठीक है। और देखेंगे कि हमारा जो most important MCQ type question है वो कौन कौन सा है। तो चलिए क्लास की शुरुआत करें, उससे पहले आप सभी लोग चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana और अपने सभी दोस्तों को आप सभी लोग अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके। देखिए थोड़ा सा भी तबीयत मेरा जो है कि डाउन है, ठीक है, और आंखों की तो एकदम बैंड बज चुकी है पीडीएफ बनाते बनाते, ठीक है। क्वेश्चंस यानी कि <laughs> रिसर्च करके बनाया मैंने और ज़्यादा दिक्कत होता है कि स्क्रीन पर आप कंटिन्यू जैसे कि देख रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा आंखों पर प्रभाव पड़ता है, तो आँख तो एकदम समझ लीजिए काफ़ी दर्द हो रहा है आँखों में। बस जल्दी से ये है कि आप लोगों का कल वाला एग्जाम हो जाए, इसके बाद थोड़ा सा मैं रेस्ट करूँ, इसके बाद आप लोगों को सेकेंड वाला पेपर कंप्लीट कराऊँ, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग अपने पहले क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे और देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चंस क्या कहता है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चंस था कि जो विकलांग जन अधिनियम है यानी कि पर्सन विथ डिसेबिलिटी जो एक्ट है ये कब पारित हुआ था, ठीक है। पहला ऑप्शन इसमें दिया है उन्नीस सौ अट्ठासी, सेकंड ऑप्शन दिया है आपका उन्नीस सौ पचहत्तर, थर्ड ऑप्शन दिया है आपका उन्नीस सौ और फोर्थ ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ छियानवे। तो देखिए जो विकलांग जन अधिनियम पीडब्ल्यूडी एक्ट है, ठीक है, यानी कि पर्सनल विथ डिसेबिलिटी एक्ट जो है वो आप लोगों का सन उन्नीस सौ पंचानवे में पारित हुआ था, यानी कि लागू किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष कब घोषित किया गया? एक बार देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत हो गया है किसी क्लास में, ठीक है, तो आप लोग उसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये लास्ट क्लास है तो इसमें जो चीज़ बताई जा रही है वो आप लोगों को ऑथेंटिक बताई जा रही है, ठीक है। जो अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष घोषित किया गया था वो कब किया गया था? पहला ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ इक्यासी, सेकेंड ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ बयासी, थर्ड ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरासी और फोर्थ ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ इक्यानवे। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आप लोगों का अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष घोषित किया गया था वो उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया था, ठीक है। कब? तो उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन है आपसे यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इस टॉपिक से रिलेटेड आप लोगों के देखिएगा हंड्रेड परसेंट श्योर क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन लगभग जरूर फंसेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है आप लोगों का कि लर्निंग डिसेबिलिटी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? यानी कि जो लर्निंग डिसेबिलिटी वर्ड है, ठीक है, यानी कि जो शब्द है इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? पहला ऑप्शन है आपका सैमुअल किर्क ने, सेकेंड ऑप्शन है डार्विन ने, थर्ड ऑप्शन है आपका स्टेनले ने और फोर्थ ऑप्शन है आपका हंट ने। तो देखिए जो लर्निंग डिसेबिलिटी शब्द है इसका सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया था या फिर उपयोग किया था इस शब्द का, ठीक है, तो वो आपके ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो, वन मिनट, हाँ ठीक है, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका सैमुअल किर्क हो जाएगा, ठीक है। इन्होंने ही लर्निंग डिसेबिलिटी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर कि वे बालक जिन्हें भाषा पढ़ने, बोलने, सुनने, स्पेलिंग करने एवं समझने संबंधित कठिनाई होती है उन्हें कहा जाता है। यानी कि वे बालक जिनको भाषा पढ़ने में, बोलने में, सुनने में और स्पेलिंग यानी कि मीनिंग करने में, ठीक है, और उसको समझने संबंधित जो कठिनाई होती है उनको क्या कहा जाता है? डिसग्राफिक कहा जाता है, डिसलेक्सिक कहा जाता है, डिस्प्रैक्सिया डिस्प्रैक्सिक कहा जाता है या फिर उपरोक्त सभी। तो इनको क्या कहा जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, जो हाँ जो आपसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि वे बालक जिनको भाषा को पढ़ने, सुनने, बोलने और स्पेलिंग करने, ठीक है, और उसको समझने में जो कठिनाई होती है तो वो आपका डिसले डिसलेक्सिक ठीक है, तो यहाँ पर जो देखिए राइट ऑप्शन होगा, वीडियो शायद बीच में रुक गई है, चलिए कोई बात नहीं। देखिए जो वे बालक जिन्हें भाषा पढ़ने, बोलने, सुनने, स्पेलिंग करने एवं समझने संबंधित कठिनाई होती है, उन्हें क्या कहा जाता है? तो उनको डिसलेक्सिक कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा लिखने में वर्डिंग गलत हो गया है, वैसे आप लोगों के बुक में भी यही चीज़ दिया है, ठीक है, बट आप लोग इसको डिसलेक्सिक पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन जो होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से लेखन संबंधी अक्षमता कहलाती है, यानी कि जो बच्चा लिख नहीं पाता है, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? डिस, डिसलेक्सिया कहा जाता है, डिसग्राफिया कहा जाता है, डिस्प्रक्सिया कहा जाता है या फिर डिसकैलकुलिया कहा जाता है। तो देखिए जो बच्चे लिखने संबंधी अक्षमता होती है, यानी कि जिन बच्चों में, ठीक है, उनको डिसग्राफिया कहा जाता है। ठीक है, यानी कि जो बच्चे डिसग्राफिया से संबंध, यानी कि जो संबंधित होते हैं, ठीक है, वो लिखने में अक्षम होते हैं, ठीक है, वो लिख नहीं पाते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? डिसग्राफिया है। तो यहाँ पर आपका जो सेकेंड ऑप्शन होगा वहीं आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि अधिगम असमर्थी बालकों की विशेषताएं होती हैं, यानी कि जो अधिगम असमर्थ बालक होते हैं उनकी कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं। पहला ऑप्शन है चेतना की कमी, सेकंड ऑप्शन है आपका स्मृति की कमी, थर्ड ऑप्शन है संवेगात्मक प्रतिरोध और फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए जो बालक असमर्थी होते हैं, यानी कि असमर्थ होते हैं, विकलांग होते हैं, ठीक है, किसी भी क्षेत्र में, ठीक है, उनकी कौन कौन सी, यानी कि चेतना की कमी, किसी चीज़ को उच्च चेतना, यानी कि जैसे क्या होता है किसी चीज़ को आप समझ करके अपने अकॉर्डिंग क्या सही है क्या गलत है उसको करते हैं, लेकिन जब व्यक्ति जो असमर्थ है वो इस चीज़ को समझ नहीं पाता है, ठीक है, उसमें क्या होती है, चेतना की कमी होती है, स्मृति की कमी यानी कि रिकॉल करने की कमी, कोई भी चीज़ वो याद नहीं कर पाता है ज़्यादा टाइम तक, ठीक है। संवेगात्मक प्रतिरोध यानी कि जो उसका संवेगात्मक जो स्थिति होती है वो अच्छी नहीं होती है, जो अधिगम असमर्थी बालक होते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी अधिगम असमर्थी बालकों की विशेषताएं होती हैं। कौन कौन सी? चेतना की कमी, स्मृति की कमी और संवेगात्मक प्रतिरोध। ओके, तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है अधिगम असमर्थी बालकों को शिक्षा दी जाती है, यानी कि जो अधिगम असमर्थी बालक होते हैं उनको कैसे, यानी कि कैसे या फिर किस प्रकार से शिक्षा दी जाती है। पहला ऑप्शन है आपका सामान्य विद्यालय में, सेकंड ऑप्शन है विशिष्ट विद्यालय में, थर्ड ऑप्शन है आपका समन्वित शिक्षा और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी। ठीक है, तो देखिए जो अधिगम असमर्थी बालक हैं, ठीक है, उनको कैसे शिक्षा दी जाती है। तो देखिए जो अधिगम असमर्थी विद्या सॉरी असमर्थी बालक होते हैं, देखिए उनको सामान्य विद्यालयों में भी विशिष्ट शिक्षा दी जाती है, ठीक है, और विशिष्ट विद्यालयों में भी अधिगम असमर्थी बच्चों को शिक्षा दी जाती है और समन्वित शिक्षा भी दी जाती है, यानी कि एकीकृत, जिसे हम लोग इंक्लूसिव एजुकेशन बोलते हैं। ठीक है, तो ये तीनों ही आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन है, किसने परिभाषित किया कि जिसके अनुसार अधिगम अक्षमता एक या एक से अधिक प्रक्रियाओं जैसे बोलने, भाषा पढ़ने, लिखने, गणित करने, स्पेलिंग करने में विलंबित विकास है, ठीक है? यानी कि किसने परिभाषित किया है कि जिसके अनुसार अधिगम अक्षमता एक या एक से अधिक प्रक्रियाओं जैसे कि बोलने, भाषा को पढ़ने, लिखने, गणित करने और स्पेलिंग यानी कि मीनिंग करने में विलंबित विकास है, ठीक है? ये किसने परिभाषित किया है? पहला ऑप्शन है आपका वेबर ने, सेकंड ऑप्शन है आपका किर्क ने, थर्ड ऑप्शन है आपका रॉस ने और फोर्थ ऑप्शन है आपका कॉफमैन ने, ठीक है? तो यानी कि देखिए जो आपका ये स्टेटमेंट यानी कि जो डिफिनेशन दिया गया है ये आपके किर्क साहब के द्वारा दिया गया है, यानी कि किसने दिया है? किर्क ने दिया है, ठीक है? तो आपका जो सेकंड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के ये है, ठीक है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि education for all handicapped children act कब पारित किया गया था, यानी कि जो सभी प्रकार के विकलांग बच्चे होते हैं, ठीक है, ये जो एक्ट है education for all handicapped children act ये कब पारित किया गया? पहला ऑप्शन है आपका फर्स्ट 1974 में, सेकेंड ऑप्शन है 1975, थर्ड ऑप्शन है 1976 और फोर्थ ऑप्शन है आपका 1977। तो इसका जो देखिए राइट आंसर होगा यानी कि education for all handicapped children act जो है वो आपका सन 1975 में हुआ था, यानी कि 1975 में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो सेकंड है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि अधिगम अक्षमता को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा जा सकता है, यानी कि जो आपके अधिगम अक्षमता होता है उसको मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा जा सकता है। पहला ऑप्शन है आपका डिसलेक्सिया, सेकेंड ऑप्शन है आपका डिसग्राफिया, फोर्थ ऑप्शन है डिस्कैलकुलिया, फोर्थ ऑप्शन है आपका डिस्प्रैक्सिया और फिफ्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो अधिगम अक्षमता को मुख्य रूप से यानी कि कितने भागों में बांटा जा सकता है, वो आपका चार भागों में बांटा जा सकता है। पहला आपका डिसलेक्सिया होता है, यानी कि जो बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं, ठीक है, वो डिसलेक्सिया से ग्रसित होते हैं। डिसग्राफिया यानी कि जो बच्चे लिख नहीं पाते हैं। डिस्कैलकुलिया यानी कि जो बच्चे गणितीय गणनाओं में अक्षम होते हैं वो डिस्कैलकुलिया से यानी कि संबंधित होते हैं, ठीक है। डिस्प्रैक्सिया यानी कि जो गतिक कार्य नहीं कर पाते हैं उनको डिस्प्रैक्सिया बोला जाता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर फिफ्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। देखिए ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में सॉरी पेपर में आने के लिए आप लोगों के हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि दो तीन क्वेश्चन तो इससे बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि डिसलेक्सिया का तात्पर्य है, यानी कि जो डिसलेक्सिया है उससे क्या तात्पर्य है। पहला ऑप्शन है आपका शब्दों के प्रयोग संबंधी कमी, सेकंड ऑप्शन है लेखन संबंधी अक्षमता, थर्ड ऑप्शन है आपका गणितीय गणना गणना करने संबंधी अक्षमता, फोर्थ ऑप्शन है गामक कौशलों के विकास करने में अक्षमता। तो देखिए यहाँ पर आपसे डिसलेक्सिया पूछा, ठीक है, आपका डिसलेक्सिया हो गया है, डिसलेक्सिया रहेगा, ठीक है।
डिसलेक्सिया का जो तात्पर्य होता है वो शब्दों के प्रयोग संबंधी कमी होती है, यानी कि डिसलेक्सिया बच्चा बोल नहीं पाता, पढ़ नहीं पाता, जो भाषा का प्रयोग करना है उसमें उसकी कमी पाई जाती है डिसलेक्सिया। लेखन संबंधी को क्या कहता है? डिसग्राफिया। और गणित गणना करने संबंधी जो अक्षमता होती है उसको डिस्कैलकुलिया कहा जाता है। गामक कौशलों के विकास में जो अक्षमता होती है उसको डिस्प्रैक्सिया कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका जो फर्स्ट है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि शब्दों के प्रयोग संबंधी जो कमी होती है वो डिसलेक्सिया होता है, ठीक है। यानी कि डिसलेक्सिया का क्या तात्पर्य होता है, तो शब्दों के प्रयोग संबंधी जो कमी होती है उसी को हम लोग डिसलेक्सिया कहते हैं। ओके, फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट था। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि डिस डिसकैलकुलिया किससे संबंधित है। अभी अभी हमने बताया कि जो गणितीय अक्षमता होती है उसी से आपका डिसकैलकुलिया संबंधित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन में भी दिया गया है गणितीय अक्षमता, सेकेंड ऑप्शन है आपका लेखन संबंधी अक्षमता, थर्ड ऑप्शन है आपका पढ़ने संबंधी अक्षमता, फोर्थ ऑप्शन है आपका मोटर यानी कि गामक अक्षमता। गामक या फिर मोटर से आप लोग क्या समझते हैं, यानी कि जो बच्चा क्रियात्मक होता है, ठीक है, यानी कि जो आ, किसी भी कार्य को करने में अक्षम होता है उसको मोटर या फिर गामक अक्षमता कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है डिस्कैलकुलिया किससे संबंधित है, तो आपका गणितीय अक्षमता से संबंधित है डिस्कैलकुलिया, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, आज के जो टॉपिक है वो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में फंसने वाले हैं पेपर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पठन संबंधी अक्षमता कहलाता है, यानी कि जो बच्चा पढ़ नहीं पाता है, ठीक है, पठन संबंधी जो अक्षमता होती है वो क्या कहलाता है? डिसलेक्सिया कहलाता है, डिसग्राफिया कहलाता है, डिस्प्रैक्सिया कहलाता है या फिर डिसकैलकुलिया कहलाता है, ठीक है। तो देखिए जो पठन संबंधी अक्षमता होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, डिसलेक्सिया उसको कहा जाता है, ठीक है। तो जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका मोटर यानी कि गामक संबंधी अक्षमता, ठीक है, यानी कि मोटर जिसे हम लोग गामक बोलते हैं, संबंधी अक्षमता कहलाता है। पहला ऑप्शन है आपका डिस्कैलकुलिया, सेकंड ऑप्शन है आपका डिस्प्रैक्सिया, थर्ड ऑप्शन है आपका डिसग्राफिया, फोर्थ है डिसलेक्सिया। तो मैंने पहले भी बताया था जो मोटर यानी कि गामक संबंधी अक्षमता होती है उसको हम लोग क्या कहा जाता है, उसे डिस्प्रैक्सिया। तो हम लोग क्या कहेंगे उसको, डिस्प्रैक्सिया, ठीक है, यानी कि जो बच्चा मोटर संबंधी अक्षमता से ग्रसित होता है उसको डिस्प्रैक्सिया कहा जाता है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। फिर से एक क्वेश्चन आपसे आ गया है, पूछना है कि गणितीय गणना करने संबंधी जो अक्षमता होती है उसको क्या कहा जाता है। देखिए क्वेश्चन कई प्रकार से घुमा फिरा के आपसे पूछे जा सकते हैं, तो उसी प्रकार से मैंने भी आप लोगों को बताने की कोशिश किया है कि जो गणितीय गणना करने की संबंधी जो अक्षमता होती है उसको क्या कहा जाता है। डिसलेक्सिया कहा जाता है, डिसग्राफिया कहा जाता है, डिस्कैलकुलिया कहा जाता है या फिर डिस्प्रैक्सिया कहा जाता है। तो देखिए कई बार मैंने बताया है जहाँ पर गणितीय गणना करने के लिए बात आती है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, डिस्कैलकुलिया हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। वन मिनट।
क्वेश्चन है आपके डिसलेक्सिया के सामान्य लक्षण कौन कौन से, यानी कि जो डिसलेक्सिया है, जो पढ़ने संबंधी अक्षमता होती है डिसलेक्सिया, उसके कौन कौन से सामान्य लक्षण होते हैं। पहला ऑप्शन है आपका अक्षरों को न पहचानना, सेकेंड ऑप्शन है पढ़ने एवं वाचन में अशुद्धता, थर्ड ऑप्शन है आपका सही उच्चारण का अभाव और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए सबसे पहले आप लोग समझिए कि जो डिसलेक्सिया के सामान्य लक्षण होते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए यदि बच्चा पढ़ने में कठिनाई कर रहा है, बच्चा पढ़ नहीं पा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि वो अक्षरों को पहचान नहीं पा रहा है, तभी उसको पढ़ने में कठिनाई आ रही है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन दिया है पढ़ने एवं वाचन में अशुद्धता, यानी कि जब वो देखिए अक्षरों को पहचान नहीं सकता है, ठीक है, समझ नहीं सकता है कौन सा वर्ड है कौन सा नहीं है, कौन सी वर्तनी है, ठीक है, तो वहाँ पर वो पढ़ने और वाचन करने में अशुद्धता करेगा, ठीक है, और उसका सही जो उच्चारण होता है उसका उसके अंतर्गत अभाव पाया जाता है, जिससे कि जो डिसलेक्सिया होते हैं ये तीनों ही उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट लक्षण होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है डिसग्राफिया के प्रमुख लक्षण कौन कौन है, यानी कि जो डिसग्राफिया के प्रमुख लक्षण हैं कौन कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका शब्दों को ठीक से न लिख पाना, सेकंड ऑप्शन है शब्दों को बदलना, जैसे ज के स्थान पर ग लिख देना, ठीक है, यानी कि जो डिसग्राफिया होता है, जो बच्चे होते हैं वो देखिए अच्छे से लिख नहीं पाते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं शब्दों को बदलना, जैसे कहीं पर आपको ज लिखना है, ठीक है, तो बच्चा क्या लिख देगा, ग लिख देगा, ठीक है, तो वो डिसग्राफिया से यानी कि संबंधित बच्चा ग्रसित होता है डिसग्राफिया से, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है वर्तों के सॉरी शब्दों के वर्तनी में त्रुटियां, यानी कि कोई भी वर्ड लिखेगा, ठीक है, अगर उसको कुछ भी लिखना है तो उसके जो वर्ड होंगे उसमें वो त्रुटियां कर देगा उसके मात्रा में, ठीक है, यानी कि वर्तनी में। तो ये सब क्या होता है डिसग्राफिया, यानी कि कहीं पर भी बच्चा कुछ लिख रहा है, ठीक है, यदि उससे संबंधित लिखने से संबंधित कोई अक्षमता है तो उसको क्या कहा जाएगा, डिसग्राफिया कहा जाएगा। तो ये तीनों ही उसके लक्षण जो है वो यानी कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीनों ही यही लक्षण होते हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि डिसकैलकुलिया के प्रमुख लक्षण कौन कौन है, ठीक है, यानी कि जो डिसकैलकुलिया के प्रमुख लक्षण हैं वो कौन कौन से है। पहला ऑप्शन है कि एक अंक के स्थान पर दूसरे अंक का प्रयोग करना, जैसे कि छः के स्थान पर नौ समझना, यानी कि कोई छः वर्ड लिखा है, ठीक है, और बच्चा उसको क्या समझ रहा है, नौ समझ रहा है, ठीक है, तो यानी कि जो गणितीय गणना है उस पर बच्चा करने में क्या है, अक्षम है, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन है आपका कि अंक के स्थान पर, पहला क्या था, अंक के स्थान पर दूसरे अंक का प्रयोग करना, और दूसरा ऑप्शन है आपका कि अंक के स्थान व क्रम को सही न रख पाना, जैसे कि तिरसठ के स्थान पर छत्तीस का प्रयोग। आपसे बोला गया कि आप तिरसठ लिखिए और बच्चा क्या लिख दिया, छत्तीस लिख दिया, ठीक है, तब भी वो डिसकैलकुलिया से ग्रसित है। और तीसरा पॉइंट है कि अंकों के उपयोग यानी कि जोड़ गुणा भाग घटाना संबंधित जो गणना है उसमें अत्यधिक कठिनाई का सामना करना। जो बच्चा डिसकैलकुलिया से ग्रसित होता है वो तीनों ही ऑप्शन सॉरी, जो तीनों ही आपके लक्षण दिए गए ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो आपका यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है डिस्प्रैक्सिया के प्रमुख लक्षण, यानी कि जो डिस्प्रैक्सिया है उसके कौन-कौन से प्रमुख लक्षण हैं। पहला ऑप्शन है सूक्ष्म गामक कौशल के क्रियान्वयन, समन्वयन एवं संयोजन में कठिनाई, यानी कि जो सूक्ष्म गामक कौशल होते हैं, ठीक है, एक आपका, एक तो आपका गति सॉरी स्थूल गति गामक कौशल होता है, दूसरा आपका सूक्ष्म गतिक कौशल होता है, ठीक है। यानी कि सूक्ष्म यानी कि क्या होता है, जो आपकी छोटी-छोटी मांसपेशियां होती हैं, जैसे कि आप लिख रहे हैं, ठीक है, बालों में अपने पैर की उंगली को घुमा रहे हैं, ठीक है, और जैसे कि आप सुई में धागा पिरो रहे हैं, ठीक है, तो ये सब क्या होता है, सूक्ष्म गामक कौशल होते हैं, जैसे कि जहाँ पर आपके छोटी-छोटी हड्डियाँ जो है वो कार्य करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्प्रैक्सिया यानी कि कोई भी आप कार्य हैं कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है, तो यानी कि जो आपका सूक्ष्म गामक कौशल उसके क्रियान्वयन, समन्वयन एवं समायो सॉरी संयोजन में कठिनाई आ रही है, ठीक है, तो ये सब डिस्प्रैक्सिया के प्रमुख लक्षण हैं। सेकेंड ऑप्शन है आपका गामक क्रियाओं को क्रमबद्ध कर पाने में कठिनाई, यानी कि जो भी आपके गामक क्रियाएं हैं, ठीक है, उसको क्रम, क्रमबद्ध कर पाने में आपको कठिनाई हो रही है, जो बच्चा डिस, डिस्प्रैक्सिया से ग्रसित है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है आपका कि हाथ, पैर एवं आंख में उचित संयोजन एवं समन्वय का अभाव। बिल्कुल सही बात है, उसके हाथ, पैर एवं आंखों में जो उसका उचित एक संयोजन होता है उसके समन्वय में क्या होता है, अभाव देखने को मिलता है। तो ये सभी आपके तीनों डिस्प्रैक्सिया के प्रमुख लक्षण हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका अधिगम अक्षमता के प्रमुख कारण कौन-कौन से हैं, ठीक है, यानी कि जो अधिगम अक्षमता के प्रमुख कारण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। पहला ऑप्शन है आपका मस्तिष्कीय क्षति या आंगिक एवं जैविक कारण, यानी कि यदि आपके मस्तिष्क में कोई क्षति पहुंच गया है, ठीक है, यानी कि आप या फिर कोई आंगिक यानी कि कोई अंग आपका भंग हो गया है, ठीक है, उसके कारण भी अधिगम में अक्षमता का ये प्रमुख कारण होता है। सेकेंड ऑप्शन है जीव रासायनिक असंतुलन, थर्ड ऑप्शन है आपका वातावरणीय कारण और फोर्थ ऑप्शन है आनुवंशिक। देखिए इसमें से आपके दो जो है वो इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, वातावरणीय और आनुवंशिक, लेकिन यहाँ पर जो आपके दिए गए हैं ये चारों के चारों ही इंपॉर्टेंट है अधिगम अक्षमता के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ जो होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि अधिगम असमर्थी बालकों को किन आधारों पर पहचाना जा सकता है, यानी कि जो अधिगम असमर्थी बालक है उनको किन किन आधारों पर पहचाना जा सकता है। पहला ऑप्शन है कि ऐसे बालक को समय बताने और दिनों को सभी महीनों ठीक है, तथा वस्तुओं को याद करने में कठिनाई होती है जो अधिगम असमर्थी बालक होते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट है, ऐसे बालक थोड़े से परिवर्तन से परेशान हो जाते हैं, यानी कि वो एडजस्टमेंट नहीं कर पाते हैं, समायोजन नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा भी कुछ, यानी कि किसी भी चीज़ में कुछ भी परिवर्तन होता है तो वो वहाँ पर परेशान हो जाते हैं। थर्ड ऑप्शन है, बाएँ तथा दाएँ के बीच अंतर करने में भ्रमित, यानी कि जो बच्चा अधिगम असमर्थी होता है, ठीक है, जो असमर्थ बच्चा होता है वो दाएँ और बाएँ में, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट के बीच जो अंतर होता है उसको करने में वो भ्रमित हो जाता है। तो ये तीनों ही आपके अधिगम असमर्थित बालकों को आप तीन आधारों पर पहचान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते अगला, और एक चीज़ और बता दें कि देखिए हम आप लोगों को श्योर सीरीज वाले क्वेश्चंस नहीं कराएँ क्योंकि काफ़ी श्योर सीरीज वाले क्वेश्चन जो होते हैं वो गलत दिए होते हैं, ठीक है। जिन लोगों ने देखिए पीडीएफ परचेस किया हुआ है, ठीक है, उनको मैंने श्योर सीरीज के फ्री क्वेश्चन प्रोवाइड किया है, ठीक है, पीडीएफ के फॉर्म में। तो आप लोग भी यदि श्योर सीरीज के भी क्वेश्चन लेना चाहते हैं तो आप लोग पीडीएफ प्रोवाइड करा लीजिए, ठीक है, यानी कि परचेस कर लीजिए। उसमें आप लोगों को जो भी नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, ठीक है, उसमें आप लोगों को पीडीएफ मिल रहा है और जो श्योर सीरीज के क्वेश्चन है उसके साथ आप उसको, यानी कि आप लोगों को फ्री में दिया जा रहा है, ठीक है। जिन लोगों के पास श्योर सीरीज नहीं है आप लोग ले सकते हैं। पीडीएफ के साथ साथ आप लोगों को श्योर सीरीज के भी क्वेश्चन जो है वो फ्री में दिए जा रहे हैं मात्र आप लोगों को नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन है आपका कि अधिगम असमर्थी बालकों की प्रमुख समस्याएँ कौन-कौन सी हैं, यानी कि जो अधिगम असमर्थी बालक है उनकी कौन-कौन सी प्रमुख रूप से समस्याएँ हैं। पहला ऑप्शन है आपका अवधान की समस्या, ठीक है, यानी कि अवधान की समस्याएँ होती है जो अधिगम असमर्थी बालक होते हैं। सेकंड होता है स्मृति के अभाव की समस्या, यानी कि कोई भी चीज़ जैसे कि ज़्यादा टाइम तक वो अपने दिमाग में नहीं रख पाते, ठीक है, वो भूल जाते, याद करने की क्षमता उनके अंदर कम होती है। वाचन संबंधी बाध्यता, यानी कि बच्चा बोलने में थोड़ा सा क्या होता है कि उसकी जो आवाज़ें होती हैं, ठीक है, वो बच्चा तुतलाता है, ठीक है, हकला करके बोलेगा या अटक अटक के बोलेगा, तो ये सब आपके वाचन संबंधी बाध्यता के अंतर्गत आती है। फोर्थ ऑप्शन है लेखन संबंधी, यानी कि अभी अभी मैंने बताया कि छः के स्थान पर वो उसको नौ समझ लेता है। यदि आप स्मॉल बी लिखते हैं, ठीक है, तो वो उसको स्मॉल डी समझ लेता है, ठीक है। तो इस प्रकार के लेखन संबंधी बाध्यता भी होती है। संप्रेषण को ग्राह्य करने की समस्या, यानी कि कोई भी चीज़ कम्युनिकेट हो रहा है तो उसको ग्राह्य करने की, यानी कि ग्रहण करने की समस्या हो जाती है अधिगम असमर्थी बालकों को। सिक्स्थ ऑप्शन है आपका संख्यात्मक योग्यता संबंधी समस्या, यानी कि कोई भी संख्या, जैसे अभी अभी आप लोग बताया गया कि छः की जगह वो नौ समझ लेता है, तिरसठ लिखने के लिए दिया जाएगा तो जो बच्चा है वो उसको वहाँ पर छत्तीस लिख देगा, ठीक है। तो जो संख्यात्मक योग्यता संबंधी समस्या होती है ये भी आपके अधिगम असमर्थी बालकों की प्रमुख समस्याएं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन बनेगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका सिक्स सॉरी सेवेंथ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। इसमें से देखिए आप लोगों को ऑप्शन तो चार ही आएंगे, ठीक है, कोई भी चार आएंगे और एक आपका उपर्युक्त सभी आ जाएगा, ठीक है, चारों ऑप्शन मिला करके। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर लास्ट होगा, यानी कि उपरोक्त सभी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है, अधिगम असमर्थी बालकों की शिक्षा के लिए कौन से प्रावधान किए गए हैं। तो देखिए जो अधिगम असमर्थी बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किए गए हैं, ठीक है, वो कौन कौन से हैं। पहला ऑप्शन है आपका दिवसीय विद्यालय, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है आपका सामान्य विद्यालयों में विशिष्ट कक्षाएँ। थर्ड ऑप्शन है आपका मुख्य धारा एवं समन्वित शिक्षा। फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो अधिगम असमर्थी बालकों की शिक्षा दिए यानी कि शिक्षा के लिए प्रावधान किए गए हैं, एक आपका दिवसीय विद्यालय, ठीक है, और आपका सामान्य विद्यालयों में विशिष्ट कक्षाएँ देने के लिए प्रावधान किया गया है, और मुख्य धारा के साथ समन्वित शिक्षा यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन को भी रखा गया है, ठीक है। तो इन सभी यानी कि ये जो तीन प्रकार के प्रावधान दिए गए हैं अधिगम असमर्थी बालकों की शिक्षा के लिए, तो ये तीनों ही आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि अधिगम असमर्थी बालकों के लिए कौन-कौन से सुझाव दिए गए हैं, ठीक है, यानी कि जो अधिगम असमर्थी बालक हैं उनके लिए कौन-कौन से सुझाव दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है लिखावट में सुधार, यानी कि जो अधिगम असमर्थी जो डिसग्राफिया से ग्रसित बच्चे होते हैं उनको लिखावट में सुधार करने के लिए सुझाव दिए गए हैं, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन है आपका वर्तनी में सुधार के लिए आप उनको सुझाव दिया गया है। थर्ड ऑप्शन है आपका अंक गणित योग्यता में विकास करना, ठीक है। और फोर्थ ऑप्शन है पाठ्यक्रम संबंधी सुझाव उनको दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फिफ्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो अधिगम असमर्थी बालकों के लिए कौन-कौन से सुझाव दिए गए हैं, तो पहला आपका लिखावट में सुधार, वर्तनी में सुधार, ठीक है। तीसरा है आपका अंक गणित योग्यता में विकास और पाठ्यक्रम संबंधित सुझाव दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर जो फिफ्थ है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओके। तो देखिए ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ठीक है। इससे आप लोगों के हंड्रेड परसेंट श्योर तीन से चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और इसके बाद आप लोगों के सिलेबस में दो पॉइंट है, आ, एक आप लोगों का यूनेस्को है, ठीक है, यूनेस यूनेस्को और आपका आ, क्या बोलते हैं यूनिसेफ है, ठीक है। दोनों के आप लोग फुल फॉर्म, ठीक है, और उसकी स्थापना कब हुई थी ये आप लोगों को तैयार करना है। पीडीएफ में आप लोगों को सभी चीज़ें दिया दे दिया गया है। एक बार मैं आप लोगों को यहाँ पर बोल देती हूँ, ठीक है। देखिए जो यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है, ठीक है, उसको हिंदी में बोला जाता है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, ठीक है। और उसको देखिए इंग्लिश में बोला जाता है United Nations Educational Scientificate and Cultural Organisation, ठीक है। तो ये आप लोगों का यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। और इसकी जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स, यानी कि जो गठन हुआ था ये 16 नवंबर 1945 को हुआ था। और जो देखिए आप लोगों का संयुक्त राष्ट्र बाल कोष होता है, जिसे हम लोग इंग्लिश में शॉर्टकट में यूनिसेफ बोलते हैं और इंग्लिश में इसे हम लोग यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड बोलते हैं, ठीक है। इसकी स्थापना आप लोगों का उन्नीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो ये देखिए आप लोगों के दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, और ये दोनों ही आप लोगों को टॉपिक जो है वो याद करना है, ठीक है, क्योंकि देखिए इससे क्वेश्चन जो है वो फंस सकते हैं। और इसके बारे में हम आप लोगों को देखिए second paper sorry second semester में जो फोर्थ पेपर था, ठीक है, उसमें भी हम आप लोगों को ये सब सारी चीज़ें बता चुके हैं, ठीक है। तो ये तो आप लोगों का इतना कंप्लीट हुआ, ठीक है। और देखिए आप लोग, हम तो कहेंगे कि पीडीएफ ले लीजिए यदि आप लोगों को अच्छे मार्क्स लाने हैं तो, ठीक है, पीडीएफ में क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने सारे चीज़ें नोट्स यानी कि नोट्स के फॉर्म में लिख करके वहाँ पर आप लोगों को भी दिया है क्वेश्चन के बावजूद, ठीक है। और सेकंड पेपर का भी देखिए जो पीडीएफ है वो आज नाइट में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। और उसका चिंता करने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, क्योंकि जो पीडीएफ है अभी आप लोगों को उसका काम भी नहीं है, बट आप लोगों को प्रोवाइड करा देना क्योंकि आप सभी लोगों ने पेमेंट कर दिया है, ठीक है। और इसमें देखिए आप लोगों को एक चीज़ बताना है कि जो आप लोगों का सेकंड पेपर है वो तेईस को है, ठीक है। तो उसके लिए ज़्यादा आप लोगों को घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। जो सेकंड पेपर है वो फर्स्ट पेपर से ही रिलेटेड क्वेश्चन उसमें से भी बनेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों का जो सिलेबस है वो लगभग लगभग सेम सेम है, ओके। तो यहाँ पर तो आप लोगों को इतना सारी चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। और आप लोगों को देखिए कुछ जो स्कॉलरशिप यानी कि जो छात्रवृत्ति योजनाएँ हैं, ठीक है, उसके बारे में भी बताया गया है, ठीक है। तो उसके बारे में भी हम आप लोगों को सिलेबस में बता चुके हैं, ठीक है, जो छात्रवृत्ति योजनाएँ चलाई गई हैं। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप लोगों को नॉलेज देना था मुझे छात्रवृत्ति योजनाएँ कि कौन सी योजनाएँ जो है वो कब से स्टार्ट की गई थी, ठीक है। तो रुकिए एक मिनट बस, देखिए देखिए पीडीएफ के फॉर्म में हम आप लोगों को छात्रवृत्ति योजनाएँ बताए थे, ठीक है। राजीव गांधी विकलांग छात्र ध्येयता वृत्ति योजना, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स आप लोगों का जो ये राजीव गांधी विकलांग छात्रों के लिए जो छात्रवृत्ति योजनाएँ स्टार्ट की गई थी, ठीक है, ये आप लोगों का वर्ष 2012-13 में स्टार्ट की गई थी। कब किया गया था राजीव गांधी, आप लोग कॉपी पेन लेकर के बैठे होंगे तो नोट करिएगा। राजीव गांधी जो आप लोगों का छात्रवृत्ति योजना है ये आप लोगों का 2012 और 13 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। और किसके लिए, तो ये आपका विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा मान्यता प्राप्त प्रदत्त किसी विश्वविद्यालय में जो लोग एमफिल या फिर पीएचडी कोर्स कर रहे थे, ठीक है, उन विकलांग छात्रों को अवसरों में उनको बढ़ोतरी कर, यानी कि बढ़ोतरी प्रदान करने के लिए शुरू की गई थी, ठीक है। और इस योजना के देखिए अंतर्गत प्रत्येक वर्ष विकलांग छात्रों को कितने आ, कितने फेलोशिप प्रदान की जाती थी, तो 200, ठीक है, 200 उनको फेलोशिप यानी कि छात्रों को 200 फेलोशिप प्रदान की जाती थी, ठीक है। तो ये आप लोगों का देखिए राजीव गांधी राष्ट्रीय विकलांग छात्र योजना था, ठीक है, यानी कि जो कि 2012-13 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। दूसरा आप लोगों का था विकलांग छात्रों के लिए जो प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति और पोस्ट मैट्रिक, ठीक है, इन दोनों के लिए जो योजनाएँ थी फ्रेंड्स वो आप लोगों का अक्टूबर 2014 में शुरू किया गया था, ठीक है। कब किया गया था, तो आप लोगों का देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा लिखने में हमको दिक्कत आ रही है, ठीक है, आप लोग नोट करिए, ठीक है, कि जो विकलांग छात्रों के लिए प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति है वो आप लोगों का अक्टूबर 2014 में शुरू किया गया था, ठीक है।
अगला आप लोगों का देखिए आता है, ये तो दो आप लोगों ने हो गया, राजीव गांधी आप लोग का 2012-13 में स्टार्ट किया गया था और जो विकलांग छात्रों के लिए प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति स्टार्ट किया था वो आप लोग का अक्टूबर 2014 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इसके बाद विकलांग छात्रों के लिए जो राष्ट्रीय समुद्र पारी छात्रवृत्ति है वो आप लोगों का यानी कि वर्ष 2014-15 में भी इस, यानी कि इसको भी 2014-15 में ही स्टार्ट किया गया था, ठीक है। एक आप लोगों का है विकलांग व्यक्तियों के रोजगार प्रदान करने के लिए निजी क्षेत्रों को प्रोत्साहन करने के लिए, ठीक है, यानी कि जो विकलांग व्यक्ति हैं इनके रोजगार को प्रदान करने के लिए जो निजी क्षेत्र है, ठीक है, इसको प्रदान करने के लिए जो योजना चलाई गई है ये आप लोग का 2008 और 2009 में शुरू किया गया था, ठीक है। ये आप लोग I hope video को रोक रोक करके स्किप करके आप लोग थोड़ा सा यानी कि रोक करके सुन के और यहाँ पर नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का हो गया विकलांग व्यक्तियों को रोजगार प्रदान करने के लिए जो निजी क्षेत्र में प्रोत्साहन देना है, ठीक है, ये कब शुरू किया गया योजना, तो ये आप लोग का 2008 और 2009 में, यानी कि 2008-9 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। अगला आपका एक है जागरूकता सृजन और प्रचार योजना, यानी कि जो जागरूकता सृजन और प्रचार योजना है ये आपका सितंबर 2014 में स्टार्ट किया गया था। कब किया गया था, नोट करिएगा इसको, सितंबर 2014 में इसको स्टार्ट किया गया था। किसको स्टार्ट किया गया था, जागरूकता सृजन और प्रचार योजना को, ठीक है, 2014 सितंबर 2014 में स्टार्ट किया गया था। इसके बाद आप लोगों का एक आता है, इतने तो आप लोगों के मोस्ट इम्पॉर्टेंट थे, ठीक है। चलिए इतना आप लोगों के काफ़ी है और बाकी जो भी है हम आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्म में प्रोवाइड कर चुके हैं, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग देखिए पीडीएफ प्रोवाइड कर लीजिए। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों को मैं एक बार फिर से बता देती हूँ, ठीक है। देखिए जो आप लोगों का व्हाट्सअप नंबर है वो आप लोगों का तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस है, ठीक है। यानी कि जो पीडीएफ आप लोग का प्रोवाइड करने का जो नंबर है आप लोगों का तिरसठ जीरो बासठ पचहत्तर छः सौ चौबीस आप लोगों का व्हाट्सअप नंबर है। और वहीं लोग केवल मैसेज करेंगे जिन लोगों को पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड यानी कि परचेस करना, ठीक है। पीडीएफ का जो प्राइस है वो आप लोगों का मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, जिसमें आप लोगों को तीनों पेपर के पीडीएफ मिल जाते हैं। देखिए आप लोग अगर एक श्योर सीरीज लेते हैं, ठीक है, मह-, महजबीन शेख ने बताया था मुझे कि सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आप लोगों के पीडीएफ एक मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए आप लोगों को बुक के क्वेश्चन और जो श्योर सीरीज के क्वेश्चन है ये दोनों के ही क्वेश्चन तीन पेपर के आप लोगों को मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रहे हैं। तो आप लोग चाहें तो ले सकते हैं और अपनी जो तैयारी है उसको बेहतरीन कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है यदि देखिए आप लोगों का पहला ही पेपर ख़राब हो जा सके, ठीक है, अगर ख़राब जाएगा तो बाद में आप लोगों को पछताना पड़े, तो ऐसा करिए कि आप लोगों को पछताना ना पड़े, ठीक है। सारे जब आप लोगों के सारे पेपर में नंबर अच्छे आएंगे तभी आप लोग का जो फाइनल चारों पेपर को लेकर के नंबर बनेगा वो आप लोग का अच्छा बनेगा, ठीक है।
चलिए तो इतना हम लोगों ने बात कर लिया। अब हम लोगों ने लास्ट में बात करेंगे कि कल आप लोगों को एग्जाम देने जाना है, ठीक है। तो जैसे कि देखिए आप सभी लोग जानते हैं नौ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक आप लोगों के एग्जाम चलेंगे मॉर्निंग में, ठीक है। तो आप लोगों को अपने कॉलेज सेंटर पे कब पहुँच जाना है, ठीक है। देखिए आप लोगों को अपने कॉलेज सेंटर पे कम से कम आठ आठ तीस यानी कि साढ़े आठ बजे देखिए पहुँच जाना है, क्योंकि देखिए कल फर्स्ट डे है, ठीक है। तो क्लासरूम खोजने में भी टाइम लगेगा, ठीक है। तो आठ तीस या फिर आप लोग और पहले दस मिनट और पहले, ठीक है, आठ बीस पर ही आप लोग पहुँच जाइएगा, ठीक है, आठ बीस पर ही पहुँच जाइएगा। इसके बाद आप लोग देखिए अपना रोल नंबर वगैरह देखिएगा, ठीक है। साढ़े आठ बजे आप लोगों को एंट्री कर लेना, ठीक है। साढ़े आठ बजे आप लोग एंट्री कर लीजिएगा, क्लासरूम ढूंढिएगा, ठीक है, कहाँ पर है आप लोग अपने ब्रेंच के आसपास देख लीजिएगा, कुछ लिखा या फेंका तो नहीं है, ठीक है। क्या क्या यानी कि क्या होता है कि कभी कभी किसी और की गलती किसी और को झेलनी पड़ जाती है, ठीक है। तो अपने अदर अगल बगल आप लोग देख लीजिएगा कुछ है तो नहीं। फिर कॉपी मिलेगी आप लोगों को, कॉपी अच्छे से भरनी है, ठीक है। क्लास रहता है उसमें आप लोग बीए भरेंगे, ठीक है। वर्ग रहता है, ठीक है, आप लोग फोर्थ सेमेस्टर में है तो वहाँ पर फोर्थ भरेंगे, ठीक है। रोल नंबर देखिए जो भी भरना रहता है वो आप लोग अच्छे से भरेंगे। इनरोलमेंट रहता है, ठीक है, उसको भी अच्छे से भरेंगे। विषय आप लोगों का क्या है, गृह विज्ञान है, ठीक है। प्रश्न पत्र कौन सा है, तो ये आप लोगों का जो कल प्रश्न पत्र होगा वो आप लोगों का प्रथम होगा, ठीक है। और प्रश्न पत्र का जो शीर्षक होगा वो क्या होगा, व्यक्ति में विकलांगता, ठीक है। आप लोग देखिए पेपर जब आप लोगों को एग्जामिनेशन हॉल में पहुँचते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को शीर्षक का नाम ही नहीं पता होता है, ठीक है। तो देखिए जो शीर्षक है वो आप लोगों का क्या है, व्यक्ति में विकलांगता है। जो विषय है वो आप लोगों का आ, क्या है, सॉरी विषय जो है वो आप लोगों का गृह विज्ञान है, ठीक है। प्रश्न पत्र कौन सा है, प्रथम है। ये तीनों चीज़ें आप लोग याद करके जाइएगा। और कल बता रहे हैं कोई भी टीचर से पूछेगा नहीं, ठीक है, homescience के स्टूडेंट, क्योंकि देखिए जहाँ पर सेंटर जाती है बहुत दूसरे कॉलेज के जो टीचर होते हैं बहुत बेइज्जती टाइप से कर देते हैं, ठीक है। अपने कॉलेज के टीचर रहते हैं अपने स्टूडेंटों को, यानी कि जो अपने स्टूडेंट होते हैं उनको ज़्यादा थोड़ा सा भाव सम्मान देते हैं। लेकिन देखिए यदि आप कहीं और जाते हैं पेपर देने के लिए तो आप लोगों का वहाँ पर कोई इज्जत नहीं होता है, ठीक है। नकल नहीं करेंगे फिर भी बोला जाता है कि तुम बात कर रही हो, ये कर रही हो, वो कर रही हो, ठीक है। इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई। शीर्षक में आप लोगों को व्यक्ति में विकलांगता भरना है, क्लास में आप लोगों को एमए भरना है, जो वर्ग देता है उसमें आप लोगों को फोर्थ सेमेस्टर भरना है, ठीक है। और आप लोगों को जो विषय है गृह विज्ञान है, प्रश्न पत्र जो है वो आप लोगों का कल प्रथम रहेगा, ठीक है। डेट क्या रहेगा आप लोगों का, तो डेट आप लोगों का अट्ठारह सात दो हज़ार चौबीस रहेगा, यानी कि अट्ठारह जुलाई दो हज़ार चौबीस रहेगा। I hope आप सभी लोगों को इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन कैसे अटेंड करना है, ठीक है। सबसे पहले देखिए आप लोग जब सारे चीज़ें भर लेंगे, ठीक है, सिग्नेचर विग्नेचर वगैरह सब कुछ कर लेंगे, इसके बाद आप लोगों को जो क्वेश्चन पेपर मिलेंगे उसमें आप लोगों को 75 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आप लोगों को गोला कलर करने के लिए ब्लू या फिर ब्लैक बाल पॉइंट पेन लेने लेकर के जाना है, ठीक है, जिसकी नीम जो होती है थोड़ी सी मोटी हो, ठीक है, ताकि गोला कलर करने में आप लोगों को आसानी हो। पचहत्तर क्वेश्चन रहेंगे, दो घंटे का टाइम है, टाइम आप लोगों को काफ़ी मिल जाएगा। और साथ में आप लोग एक पेंसिल लेकर जाइएगा, ठीक है। क्या लेकर जाएंगे आप लोग, एक पेंसिल लेकर के जाएंगे। तो सबसे पहले आप लोग पेंसिल से क्या करेंगे, एक बार सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन पेपर खोलिएगा, ठीक है।
एक तरफ से एक तरफ आप लोग सारे पेपर को पढ़ते जाइएगा, ठीक है। यानी कि जो भी, जितने भी आप लोगों के पेजेस रहेंगे उसको आप लोग पढ़ते जाइएगा और जितने भी आप लोगों के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, एक बार आप लोग क्या करेंगे, पेंसिल से बस जरा जरा, ठीक है, अगर क्वेश्चन जो आप लोगों को पढ़ रहे हैं समझ में आ रहा है, ठीक है, यदि क्वेश्चन आ रहे हैं आप लोगों के, तो बस जरा सा उस पर टिक लगाना है कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है, और जल्दी जल्दी ये सब कार्य करना है। फिर जो क्वेश्चन नहीं आ रहा उसको आप लोग छोड़ते जाइएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए जितने आप लोग क्वेश्चन टिक किए हैं, सबसे पहले आप लोग ध्यान से देखना है किसका ऑप्शन कौन सा है। ध्यान से आप लोगों को अपने ओ एम आर सीट जो दिया रहेगा उसमें आप लोगों को गोला कलर करना है, ठीक है, गोला कलर करना है। इसके बाद फिर जो आप लोगों को क्वेश्चंस बचे हुए हैं, ठीक है, उस पर थोड़ा सा आप लोग विचार मंथन कीजिएगा, ठीक है, कि किसका ऑप्शन कौन सा हो सकता है, ठीक है। विचार मंथन करने के बाद फिर आप लोग उस क्वेश्चन को जो बचे हुए क्वेश्चन है उसको लास्ट में कर करके अपना सारा गोला जो है उसको कंप्लीट करिएगा, ठीक है। और किसी से बातचीत नहीं करिएगा, ठीक है। बातचीत करने से क्या होता है, अपना माइंड खुद ही खराब होता है, ठीक है। जो बताता है एग्जाम में वो सही बताता नहीं है, भले ही आप लोगों के दोस्त ही हो क्यों नहीं हो, ठीक है। कोई नहीं चाहता है कि हमसे ज़्यादा नंबर आए, तो इसलिए आप लोग किसी से पूछिएगा नहीं। खुद पे आप लोगों को इतना कॉन्फिडेंस, भरोसा होना चाहिए कि हम अपना जो पेपर है खुद से क्वालिफाई कर लें और अच्छे नंबर से, ठीक है। आप किसी और को बताएंगे, कोई और आपको बताएगा, इसमें आप लोगों का क्या होता है कि जो टाइम होता है वो ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। तो I hope देखिए आप सभी लोगों को इतने सारे जितने भी मैंने डिटेल्स बताए हैं वो सारे आप लोगों को समझ में आ गए होंगे कल के एग्जाम में कैसे कैसे आप लोगों को पेपर फिलअप अपने करने हैं, ठीक है, ओ एम आर शीट में, ठीक है। तो I hope आप सभी लोगों को सारे क्वेश्चन, सॉरी सारे जितने भी हमने अभी अभी जो भी बताया, ठीक है, समझ में आ गया होगा। और आप लोगों को क्या लेकर के जाना है, केवल एडमिट कार्ड लेकर जाना है, दो पेन लेकर जाना है और एक पेंसिल लेकर के जाना है, ठीक है। और कुछ भी आप लोग एनीवन कुछ भी मत लेकर जाइएगा, ठीक है, क्योंकि किसी चीज़ की आवश्यकता वहाँ पर आप लोगों को नहीं पड़ेगी, ठीक है। पैसा वैसा आप लोग आप लोग अपना ले लीजिएगा भाड़ा वाड़ा के लिए जो भी, ठीक है। तो चलिए देखिए आज मैंने आप लोगों को एक लास्ट क्लास दिया है, ठीक है, और अब हम लोग कल अपने आंसर की के क्लास में फिर से मुलाकात करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, और कल के लिए आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। आप लोग एग्जाम जो है वो काफ़ी अच्छे से दे करके आइएगा और मुझे एग्जाम देने के बाद ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्वेश्चन आप लोगों के कैसे थे, फंसे थे या नहीं, अच्छे थे या नहीं, या फिर जो भी लेवल था, ठीक है, कैसा था पेपर, आप लोग हमें ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इवनिंग तक यानी कि शाम को हम इसका जो आप लोगों का आंसर की रहेगा, ठीक है, इस पेपर का, वो हम आप लोगों को करा देंगे, ठीक है, यूट्यूब चैनल पर। ओके, तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, और ढेर सारे बेस्ट विशेष आप लोगों के कल के एग्जाम के लिए फर्स्ट पेपर है, ठीक है। Best of luck and all the best, अच्छे से पेपर दे करके आप लोग आइएगा। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, मिलेंगे अपनी अगली क्लास यानी कि कल क्लास में, ठीक है, यानी कि कल के क्लास में आंसर की वाले क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।